Hello students and welcome to GyanAdda, a complete knowledge hub. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं structure of C G S T, S G S T, I G S T, U T G S T. इसके पहले के वीडियोस में मैं टैक्स से रिलेटेड काफ़ी कुछ डिस्कस कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं वापस से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आपको वो वीडियोस देखनी है तो आप देख सकते हैं। उसमें मैंने significance, nature, direct tax, indirect tax, GST के पहले टैक्स किस तरीके से इम्पोज किया जाता था, टैक्स स्लैब 2020 का, उसके बाद CGST के कंपोनेंट्स, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, काफ़ी सारी चीज़ें हम इसके पहले के वीडियोस में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये यूनिट वन का कंटिन्यूएशन है और पार्ट फोर है। तो मैं तीनों पार्ट के जो लिंक हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, प्लस ऊपर राइट साइड में जो आई बटन ब्लिंक कर रहा है वो गुड्स एंड सर्विस टैक्स का प्लेलिस्ट है। आप डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करोगे तो जितने भी वीडियोस अपलोडेड हैं मैं उस प्लेलिस्ट में डाले, आप वहाँ से उसको एक्सेस कर पाओगे। गाइज अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो गाइज़ हम इसमें डिस्कस करेंगे कि स्ट्रक्चर क्या है GST का। जैसे कि आप इसके पहले मैं आपको बता चुकी हूँ, GST को फोर पार्ट में कैटेगराइज किया गया हुआ है, C G S T, S G S T, I और U T G S T. C G S T जो है ये सेंट्रल जो भी टैक्स जनरेट होता है वो सेंट्रल लेती है और विद इन द स्टेट जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं या जो भी सेलिंग होती है वो इस पर इम्पोज किया जाता है C G S T. S G S T भी विद इन द स्टेट जो भी ट्रांसफ़र होते हैं या चीज़ें सेल की जाती हैं उन पे जो टैक्स इम्पोज किया जाता है वो स्टेट लेती है। अब देखो एक ही स्टेट में दो बार टैक्स इम्पोज किया जा रहा है बट दो लोग अलग अलग ले रहे हैं, मतलब उसको एक सेंट्रल ले रही है और एक स्टेट ले रही है। सपोज़ करो अगर आपका GST 1800 बनता है तो 900 लेगी CGST, मतलब सेंट्रल अपने पास में रखेगी, और 900 रुपये लेगी SGST लगेगा, मतलब स्टेट अपने पास में रखेगी। इसे हम आगे के स्लाइड्स में एग्जांपल से समझेंगे, बट आप इसको कंसेप्ट रख लेना कि CGST और SGST दोनों स्टेट में जो मैन्युफैक्चरिंग गुड्स होती हैं या स्टेट में जो सेलिंग होती हैं, स्टेट का सामान स्टेट में ही, तो वहाँ पे ये दोनों ही टैक्स इम्पोज होते हैं। IGST क्या होता है, सपोज दूसरे स्टेट में सामान मैन्युफैक्चर हुआ है बट वो स्टेट दूसरे में, दूसरे स्टेट्स में आकर के वो बिक रहा है, तो वहाँ पे IGST लगता है। तो इसको बोलते हैं inter state and import transaction, मतलब बाहर से जो हम दूसरे स्टेट से जो हम सामान मंगा रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं अपने स्टेट में, वो वहाँ पे होता है। अब इसको कौन कलेक्ट करता है, ये स्टेट और सेंट्रल दोनों के थ्रू ये ये भी शेयर किया जाता है, लेकिन ये एक ही लगता है टैक्स। इसका टैक्स का रेट क्या है, कैसे, वो हम आगे स्लाइड्स में डिस्कस करेंगे। UGST क्या है, अब जैसे कि नॉर्मल स्टेट्स होते हैं तो नॉर्मल स्टेट्स के अलावा हमारी कंट्री में यूनियन टेरिटरीज़ भी हैं, तो जैसे कि अंडमान निकोबार हो गया, दमन दीव आइलैंड हो गया, चंडीगढ़ हो गया। तो ये चंडीगढ़ वगैरह ये सब में क्या होता है कि यहाँ पे जो टैक्सेस कलेक्ट होते हैं वो यूनियन टेरिटरीज़ के टैक्स होते हैं, वो ये अपने पास में रखती हैं अपने कंट्री, अपने स्टेट के डेवलपमेंट के लिए या वहाँ के खर्च वगैरह को देखने के लिए। तो ये तो स्ट्रक्चर है सी G S G S T का। अब इसको थोड़ा एक एक करके हम समझते हैं फटाफट। में क्या होता है कि जो भी टैक्स, जैसे कि इंट्रा स्टेट जो भी सप्लाईज होती हैं, Intra state जो भी सप्लाईज होती हैं, Intra State मतलब कि विद इन द स्टेट में जो भी गुड्स या जो भी सर्विसेज जो भी सप्लाई होते हैं उसको Central Government उस पर टैक्स इम्पोज करती है और इसको CGST Act के थ्रू क्या किया जाता है, गवर्न किया जाता है। और CGST को कौन रखता है अपने पास में, बार बार मैं आपको बोल रही हूँ, सी फॉर क्या है, सेंट्रल। ये याद रखना कि CGST को अपने पास में रखता है कौन, Central Government अपने पास में रखती है। और जो SGST होता है ये भी Intra State सप्लाई में ही लेवी किया जाता है और इसको State Government अपने पास में रखती है। तो CGST का कंसेप्ट बहुत ही सिंपल है कि इसको CGST Act के थ्रू रेगुलेट किया जाता है। हम इसको 14% से ज़्यादा नहीं टैक्स इम्पोज करती है, कर सकती है गवर्नमेंट आपके ऊपर में। और ये सेक्शन 8 जो कि GST Act का है वो कहीं ना कहीं कम, एक बाउंड्री लाइन क्रिएट करता है और उसमें पूरा क्लियरली मेंशन है Intra State supplies में आप 14% से ज़्यादा टैक्स नहीं इम्पोज करते हो, कर सकते हो। जो भी गुड्स एंड सर्विसेज को आप जो भी सप्लाई, सप्लाई हो रहा है आपके स्टेट में उस इससे से ज़्यादा आप इम्पोज नहीं कर सकते हो। और जो भी इसका टैक्स जनरेट होकर के आता है रेवेन्यू वो डायरेक्टली एक अप्रोप्रिएट प्रोपोर्शन में शेयर किया जाता है बोथ CGST मतलब स्टेट और सेंट्रल दोनों लोग बराबर का शेयर कर दिए। तो इसमें अगर आपको एग्जामिनेशन में पूछता है कि define the structure of GST, तो आपको चारों डायग्राम पीछे वाले ये बना देने हैं जो इधर आपको मैंने दिखाए। ये डायग्राम इस आप इस तरीके से बना दोगे, एल्स आप इसको स्ट्रक्चर वाइज में भी बना सकते हो। मतलब स्ट्रक्चर वाइज का मतलब ये कि आप GST स्ट्रक्चर ऐसे लिख सकते हो और इसको आप ऐसे तीन पार्ट में कैटेगराइज कर सकते हो, स्ट्रक्चर बना सकते हो। बट जनरली अगर आप स्ट्रक्चर बना रहे हो किसी चीज़ का तो अगर आप ऐसे ऐसे करके लिखोगे कि मतलब समझो ये IGST हो गया या CGST हो गया, फिर इन स्टेट GST हो गया, फिर UTGST, मतलब ऐसे ऐसे अगर आप एरो करके लिखते हो, एरो डायग्राम देते हो तो वो उसका अच्छा इफ़ेक्ट जाता है। तो गाइज़ ये तो हो गया कि CGST kya hota hai. बार बार एक चीज़ में आपको ध्यान रखना कि CGST कौन इम्पोज करता है, Central Government इम्पोज करती है। और जो भी पैसा होता है उसको रेगुलेट भी CGST करती है, जो भी पैसा होता है सेंट्रल अपने पास में रखती है। और हर एक स्टेट में जो भी जो भी गुड्स एंड सर्विसेज का सप्लाई होता है उस पर CGST इम्पोज होता है और इसको 14% से ज़्यादा आप इम्पोज नहीं कर सकते हो किसी पे गुड्स एंड सर्विस पे। और ये कौन बोलता है, ये बोल ये बोलता है CGST Act सेक्शन 8 में ये पूरा डिफाइन किया गया हुआ है। नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में SGST के बारे में बताया गया हुआ है कि ये Intra State में इम्पोज होता है। Intra State मतलब कि जैसे कि अगर महाराष्ट्र में कोई गुड बन रहा है और उसको महाराष्ट्र में ही अगर सपोज़ करो कि सेल किया जा रहा है तो उस पर सब सपोज़ करो एक प्रोडक्ट है जिसका प्राइस टेन थाउजेंड रुपीज़ है, अब इस पर उन्होंने 18% GST लगा दिया है। अब 18% GST में क्या हो गया कि नाइन परसेंट कौन रख लेगा, स्टेट के पास चला जाएगा, और नाइन परसेंट कहाँ चला जाएगा, सेंट्रल के पास में चला, चला जाएगा। तो इस टेन थाउजेंड का जो eighteen percent G S T बनता है वो तकरीबन अठारह सौ रुपये बनता है, उसमें से नौ सौ रुपये ले लेगा सेंट्रल, नौ सौ रुपये ले लेगा स्टेट। तो ये तो SGST का एग्जाम्पल होगा। इस एग्जाम्पल को आप एग्जाम में ज़रूर लिख देना, अच्छी मार्किंग आपको मिलेगी एग्जाम्पल बिल्कुल, क्योंकि ये थोड़ा सा प्रैक्टिकल सा थोड़ा सा सब्जेक्ट है, इसलिए अगर आप इसमें एग्जाम्पल्स देते हो, क्योंकि आप एक चीज़ यहाँ पे देख रहे हो कि बार बार घुमा फिरा करके एक ही चीज़, एक ही कंसेप्ट बार बार सामने आ रहा है, क्योंकि gst में कोई बहुत ज़्यादा थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट नहीं है फ्रेंड्स। ये अपने ध्यान दिमाग में बिठा लो कि ये कोई बहुत बड़ी थियोरी नहीं है, इसमें कोई बहुत बड़े एक्सपेरिमेंट्स नहीं हुए हैं, या इसमें कोई हमने ऑब्जर्वेशन के थ्रू कुछ नहीं देखा जा रहा है, या किसी स्कॉलर ने इसमें अपना थियोरी कुछ दिया हो। ये सारी चीज़ें इसमें नहीं होने की वजह से एक ही चीज़ आप देख रहे होगे, क्योंकि बहुत कंबाइंड सा है gst, बहुत ही छोटा सा चीज़ें हैं, आप इसको एक बार समझ लोगे तो ये बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं है। तो इसीलिए इसको एग्जाम्पल से समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और एग्जाम्पल अगर आप क्वेश्चन में दे देते हो, आंसर में आप दे देते हो एग्जामिनेशन में, तो आपको अच्छी मार्किंग मिल जाती है। अगेन CGST को कौन रखता है, SGST को कौन रखता है, स्टेट अपने पास में रखती है। तो ये तो हो गया SGST के बारे में। आपने पीछे क्या पढ़ा? आपने पीछे पढ़ा कि GST, सेंट्रल GST 14% से ज़्यादा लेवी नहीं हो सकता है। उसी तरीके से CGST और SGST दोनों मिलाकर के 18% से ज़्यादा लेवी नहीं हो, हो सकता है। 18% में भी दो पार्ट होता है, जिसका एग्जांपल यहाँ पे मैंने आपको दिया। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। अब IGST क्या कहता है कि ये टैक्स जो है वो लेवी किया जाता है इंटर, इंटर स्टेट सप्लाईज पे। देखो बार बार इंटर और इंट्रा, इंटर और इंट्रा दोनों में कंफ्यूज मत होना। इंटर इन सॉरी इंट्रा में क्या हो गया कि within the state, within the state जब चीज़ें सप्लाई होती हैं या गुड्स सर्विसेज जो भी विद इन द स्टेट हो रहा है, मतलब एक ही स्टेट में। लेकिन इंटर स्टेट मतलब कि दो स्टेट्स के बीच में, दो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के बीच में सप्लाई हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे एक एग्जांपल से अगेन समझो कि गुड बना कहाँ, महाराष्ट्र में बना, लेकिन सोल सेल कहाँ हो रहा है, गुजरात में हो रहा है। गुड्स की कीमत है सपोज करो एक लाख रुपए, इस पर gst कितना इम्पोज हुआ, eighteen percent, eighteen percent I G S T impose हुआ। इसमें CGST और SGST का कोई रोल नहीं होता है। जब सामान बाहर के किसी स्टेट से आ रहा होता है तो वहाँ पे सिर्फ IGST इम्पोज होता है। बिल भी अगर आप बिल कभी भी चेक करोगे, जो भी बाहर से सामान अगर आ, आता है तो वहाँ पे सिर्फ IGST इम्पोज किया जाता है, CGST और SGST नहीं इम्पोज करते हैं। तो 18% के हिसाब से एक लाख का अठारह हज़ार रुपये हो गया। तो अठारह हज़ार रुपये की IGST जो है वो बन करके चली गई Central Government के पास में। इसको गाइस Central Government लेती है, State Government अपने पास में नहीं रखती है। This IGST will go to centre, इसमें स्टेट का कोई रोल नहीं होता है, इसमें डायरेक्टली सेंटर का ही रोल होता है। ये तो हो गया IGST का कंसेप्ट। अब देखो एक चीज़ इसमें क्या है कि this tax will be shared between central and state government. ये शेयर तो दोनों के तरफ किया जाता है, लेकिन ये जाता है सेंटर लेती है, सेंटर बाद में इसको स्टेट को देती है, स्टेट को डिवाइड करती है। आप IGST जब भी, भी देखोगे, जब भी, भी दोगे तो ये डायरेक्टली सेंटर के पास जाएगा, बाद में सेंटर इसको स्टेट को अलॉट करती है। इसलिए कंफ्यूज मत होना कि ये स्टेट कहाँ से आ गया, ये सेंटर जो है वो State Government को जो है वो देती है। अब देखो UTGST क्या है, मतलब यूनियन टेरिटरी, मतलब जैसे कि दादर नागर हवेली, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, दमन दीव, निकोबार आइलैंड, अंडमान, ये सब जो आइलैंड्स हैं ना, जितने भी यूनियन टेरिटरीज़ हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो भी टैक्स वगैरह इम्पोज होते हैं यहाँ के गुड्स और सर्विसेज पे, उसको बोलते हैं UTGST। ये जो टैक्स कलेक्ट किया जाता है वहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेशन होते हैं यूटी की, मतलब यूनियन टेरिटरी की जो एडमिनिस्ट्रेशन होती है वो कलेक्ट करती है। यहाँ पे मैंने एक फिगर दिया हुआ है, इससे आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा CGST और SGST के बारे में। जैसे कि पहले भी मैंने आपको बताया कि CGST लेवी किया जाता है Central Government के थ्रू और ये पेबल डायरेक्टली होता है, सेंटर को ये पे किया जाता है। इसके जो भी टैक्स रिजीम, GST का जो भी टैक्स रिजीम बनता है, इसमें State Government और या यूटी अगर से हम सामान मंगा रहे हैं, मतलब यूनियन टेरिटरी से कोई सामान आ रहा है या स्टेट, स्टेट से ही दूसरे स्टेट से सामान आ रहा है, तो वहाँ का जो टैक्स जनरेट होता है वो वहाँ पे डिवाइड कर दिया जाता है। लेकिन ये जाएगा सबसे पहले सेंटर के पास। सेंटर सामान का जो भी रेवेन्यू बन के आ रहा है, अगर वो स्टेट से आ रहा है तो वो स्टेट को दे देगी, सपोज़ कर्नाटका से आ रहा है तो कर्नाटका को दे देगी। लेकिन इस अगर किसी सपोज़ अगर चंडीगढ़ से मंगा रहे हैं, किसी यूनियन टेरिटरी से मंगा रहे हैं, तो ये उनमें डिवाइड हो जाता है। उसी तरीके से SGST का भी कंसेप्ट है, इसको State Government लेती है, गुड्स एंड सर्विसेज पे लेती है, विद इन द स्टेट ये होता है। और इसमें भी क्या होता है कि यूनियन टेरिटरी से या स्टेट, मतलब ये पूरा एकदम बाकायदा इसको डिवाइड कर दिया जाता है, चाहे आप स्टेट दूसरे स्टेट से सामान मंगा रहे हो या आप सामान मंगा रहे हो किसी यूनियन टेरिटरी से, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं, इसी का दूसरा भी पार्ट आ गया। को यहाँ पे UGST, UTGST और IGST का ये दोनों कंसेप्ट वही है जो मैंने आपको पीछे भी समझाया हुआ है कि यूनियन टेरिटरी वाला जो टैक्स है, इसमें जो भी गुड्स सप्लाई होते हैं, गुड्स या सर्विसेज, वहाँ पे ये वाले टैक्स लगते हैं। कौन-कौन से जो भी यूनियन टेरिटरीज़ हैं वो ये नाम लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो भी सब सामान आते हैं जाते हैं तो यहाँ पे ये वाला टैक्स लगता है। IGST मतलब कि इंटर स्टेट टैक्स होता है और IGST को IGST ने रिप्लेस किया हुआ है सेंट्रल सेल्स टैक्स, ये ध्यान में रखना। 1956 central sale tax C, C S T act को IGST ने रिप्लेस किया हुआ है। बाकी सारी चीज़ें वही हैं। ये इनका कुछ स्ट्रक्चर बना दिया गया है GST का, ये एग्जाम में आप बना देना, it's very important, most important. ये स्ट्रक्चर याद कर लेना। GST को दो पार्ट में, इंट्रा और इंटर स्टेट। इंट्रा में दो है, CGST, SGST या UTGST, और इंटर स्टेट में IGST है। हम इतनी देर से यही सारा कुछ डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है।
गाइस ये है आपका कुछ सी जी एस टी का, मैंने थोड़ा सा आपको समझने के लिए कि कौन से गुड्स पे कितना टैक्स वगैरह इम्पोज किया जा रहा है। तो zero percent, five percent, twelve percent, eighteen और ट्वेंटी एट परसेंट ये पांच स्लैब बनाए गए हुए हैं। इस स्लैब के अकॉर्डिंग gst लगाया जाता है प्रोडक्ट्स पे। ज़ीरो परसेंट में ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, इनसे फ्रेश मीट हो गया, फ़िश, एग्स, वेजिटेबल, मतलब जो चीज़ें आप बहुत ईजिली अफोर्ड कर सकते हो उस पर आपको कोई टैक्स नहीं पे करना है, वो ये सारी चीज़ें हैं। और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं बट उसको मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, मतलब वो अंडरस्टूड है, आप समझ लेना। फाइव परसेंट gst में ये सारी चीज़ें आ जाती हैं जो थोड़ी सी इनसे ज़्यादा थोड़ी सी महंगी हैं, जैसे कॉफ़ी टी हो गया, स्पाइसेस हो गए, मसाले वगैरह, और योगर्ट पाउडर, क्रीम, प्रॉन्स, ये सब जो चीज़ें हैं थोड़ा सा जो थोड़ी सी जो महंगी हैं इन सब चीज़ों से, उस पर फाइव परसेंट gst लगता है। ट्वेल्व परसेंट बटर, घी, एनिमल फैट, सॉसेजेस, चीज़ेस, मेडिसिन, ये सब पे लगता है। एटीन परसेंट लगता है flavoured refined biscuits, pasta, cornflakes, pastries, cakes, jam, sauces, soup, ice cream, toothpaste. Twenty eight percent ये तो बहुत ही जो लग्जरी टाइप के होते हैं उन पे लगता है। लग्जरी आप नहीं भी बोल सकते हो, तो मतलब कि जो थोड़े से उतने इम्पॉर्टेंट नहीं होते हैं बट येट फिर भी लोग उसको लेते हैं, तो उस पर थोड़ा सा कि अगर आपको इंस्टेंट कॉफ़ी चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी कॉफ़ी यहाँ पे आप देख रहे हो तो यहाँ पे उन्होंने लगाया है फाइव परसेंट, बट इंस्टेंट कॉफ़ी थोड़ी सी रिच कॉफ़ी होती है, इस पर इन्होंने लगा दिया है ट्वेंटी एट परसेंट। शुगर सिरप्स पे लगा दिया है, च्युइंगम्स पे लगा दिया है, वाइट चॉकलेट्स पे लगा दिया है, काफ़ी महंगे होते हैं ये सारे। कोकोआ बटर पे और कस्टर्ड पाउडर, फिर टॉयलेटरीज़ पे, डेंटल वेफल्स, वेफर्स, चॉकलेट्स, मतलब ये सारी चीज़ें आप देख लेना। इसमें से आप एग्जामिनेशन में अगर आप चार चार पॉइंट भी अगर आप लिख देते हो ना, चार चार पाँच पाँच छः छः, तो आपके पेजेस गाइस भर जाएंगे। क्योंकि आप देखो एग्ज़ाम में अगर आप लिखने के लिए जाओगे तो इसमें घुमा फिरा करके वही सेम कंसेप्ट है, आप कुछ इसमें नया नहीं लिख सकते हो। क्योंकि बोलते हैं ना कि एक्ट वाले जो भी सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे कि अगर आपने कंपनीज एक्ट अगर आपने पढ़ा होगा, कंपनी लॉ पढ़ा होगा, इसके साथ में आपने ये डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स पहले वाली किताबें, इनकम टैक्स वगैरह पढ़े होंगे, तो उसमें आप कितना थ्योरेटिकल दोगे, उसमें कुछ जो उनके जो कंसेप्ट्स होते हैं काफ़ी लिमिटेड होते हैं। तो उसी तरीके से आपको एग्जाम्पल्स दे करके ही आप थोड़ा सा उसको एक्सटेंड कर सकते हो, लॉन्ग कर सकते हो। और साथ में इस तरीके की चीज़ें अगर इस तरीके का डायग्राम आप बनाते हो तो बहुत ही यूज़फुल होगा। तो गाइज़ इस वीडियो में मैंने आपको स्ट्रक्चर ऑफ gst के बारे में एक्सप्लेन किया है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching this video. और मेरा जो लोगो है वो चेंज हो गया है, ये लोगो इस तरीके का हो गया है। मे बी आपको चैनल अब सर्च करने में मे बी चार पाँच घंटे अगर के अंदर में आप सर्च करोगे तो दिक्कत होगा, क्योंकि इसको अपडेट होने में टाइम लगेगा। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। Thank you so much guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।